राजस्थान के विधानसभा चुनावों में कांग्रेस को बड़ी पटखनी देते हुए BJP ने जीत हासिल की। विधानसभा चुनावों के बाद अब 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों को लेकर सरगर्मियां तेज होती जा रही हैं। 25 लोकसभा सीटों वाले राजस्थान में इस बार कौन कितनी सीटों पर बाजी मारेगा, इस पर सबकी निगाहें टिकी हैं। पिछले लोकसभा चुनावों में Hanuman Beniwal ने नागौर से जीत दर्ज की थी। इस बार अगर वे चुनाव लड़े तो जीत मिलेगी या हार, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि क्या इस बार का लोकसभा चुनाव में माहौल होने वाला है राजस्थान का। फिलहाल अभी राजस्थान के 24 लोकसभा सीटों पर BJP का कब्जा है। अब बात करते हैं कि Hanuman Beniwal अगर लोकसभा चुनाव लड़ते हैं तो उनकी जीत होती है या हार। बता दें कि Hanuman Beniwal ने किसान आंदोलन के समय BJP का साथ छोड़ दिया था। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रमुख और नागौर से सांसद Hanuman Beniwal ने इस बार विधानसभा का चुनाव भी लड़ा। खींवसर विधानसभा सीट से BJP प्रत्याशी रेवत राम डागा को Hanuman Beniwal ने 2000 वोटों के अंतर से हराया। वहीं खींवसर विधानसभा से जीत हासिल करने के बाद पिछली दिनों Hanuman Beniwal ने अपनी लोकसभा सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। लेकिन अगर एक बार फिर Hanuman Beniwal नागौर लोकसभा सीट से अपनी किस्मत आजमाते हैं तो उनको जीत मिलती है या हार, ये देखने वाली बात है। लेकिन अगर Hanuman Beniwal एक बार फिर से नागौर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ते हैं तो इसमें उनको जीत मिलती है या हार, आपको बताते हैं विस्तार से। खबरों के अनुसार आपको बता दें कि अभी राजस्थान का जो माहौल है, उस माहौल के अनुसार अगर Hanuman Beniwal चुनाव लड़ते हैं तो वो अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनको पटखनी दे सकते हैं। यानी कि Hanuman Beniwal नागौर सीट से फिर चुनाव जीत सकते हैं, वो भी बड़े अंतर के साथ। हालांकि फिलहाल अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि Hanuman Beniwal लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, लेकिन अगर वे नागौर सीट से फिर चुनाव लड़ते हैं तो BJP और कांग्रेस के प्रत्याशियों की मुश्किलें बढ़ती नजर आ सकती हैं। राजनीतिक पार्टियां 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट चुकी है। हर दल अपने अपने हिसाब से रणनीति बनाने में जुटा हुआ है। चुनाव की तारीखों के ऐलान में करीब ढाई महीने का वक्त बचा है। अब ऐसे में आपको बता दें कि सभी पार्टियां तैयारी में जोर शोर से जुट चुकी है और तैयारी है अब लोकसभा चुनाव की। जी हाँ, लोकसभा चुनाव का जो बिगुल बोलते हैं वो एक तरीके से बच चुका है। सभी पार्टियों में जोश आ चुका है और इस बार जो BJP है वो विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से जिस तरीके से फूक फूक कर एक एक कदम रख रही है, उससे ये साफ नजर आ रहा है कि BJP कितनी ज्यादा लोकसभा को लेकर सक्रिय नजर आ रही है।